सब्सक्राइब कीजिए द परफेक्ट क्लासेस चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट्स, आप सभी का आपके चैनल द परफेक्ट क्लासेस में स्वागत है। शिक्षा निदेशालय राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली की वर्कशीट नंबर 26 डिस्कस करें बच्चों। क्लास एट की वर्कशीट है विषय विज्ञान की 26 अक्टूबर 2021 की टॉपिक है प्रकाश। तो आज हम प्रकाश परावर्तन के नियम और समतल दर्पण में बनाने वाले प्रतिबिंब के बारे में जानेंगे। तो ये टॉपिक है प्रकाश परावर्तन के नियम के बारे में जानेंगे। प्रकाश परावर्तन के नियम। प्रकाश परावर्तन का पहला नियम, आपतन आपतन कोण सदैव परावर्तन कोण के बराबर होता है। प्रकाश परावर्तन का दूसरा नियम, आपतित किरण आपतन बिंदु पर अभिलंब तथा परावर्तित किरण ये सभी एक तल में होते हैं। जैसे देखिए बच्चों, एक ही तल में होते हैं। समतल दर्पण में प्रतिबिंब, आओ इसे एक गतिविधि द्वारा समझें। सामग्री, समतल दर्पण और एक टॉर्च। समतल दर्पण पीक्यू के सामने टॉर्च ओ रखें। दर्पण पर दो किरणें ओ ए और ओ सी आपतित हो रही हैं। ठीक है, यहाँ दिखाई हुई हैं ओ ए और ओ सी। अब दर्पण पी क्यू की सतह पर बिंदु ए और सी पर अभिलंब खींचें। ए और सी पर अभिलंब खींच गए। बिंदु ए से परावर्तित किरण ए बी और बिंदु सी से परावर्तित किरण सी डी खींचें। बिंदु ए से परावर्तित किरण ए सी और बिंदु, ठीक है, ए से परावर्तित किरण ए बी, ए बी खींचनी है और ए बी खींच गई यहाँ पर, और सी से परावर्तित किरण सी डी खींच गई यहाँ पर। ठीक है, ऐसे बच्चों देख लेना, बिल्कुल सेम ऐसे ही बताया गया जैसे यहाँ चित्र है। अब इन रेखाओं को पीछे की ओर बढ़ाइए, क्या अब ये रेखाएं आपस में मिलती हैं? यदि हाँ तो इस बिंदु को ओ से निरूपित कीजिए। क्या परिवर्तित किरणें ई पर स्थित किसी दर्शक के नेत्र को बिंदु ओ से आती प्रतीत होंगी? क्योंकि परावर्तित किरणें वास्तव में ओ पर नहीं मिलती हैं बल्कि मिलती हुई प्रतीत होती हैं, इसलिए हम कह सकते हैं कि बिंदु ओ का आभासी प्रतिबिंब जीरो पर बनता है। ठीक है, अब देखिए समतल दर्पण बनाने वाले प्रतिबिंब के लक्षण। प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर दिखाई देता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने रखी होती है। प्रतिबिंब सीधा और बिंब के आकार का बनता है। प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता, अतः ही यह आभासी बनता है। समतल दर्पण में वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब में बायां दिखाई देता है, जिसे पार्श्व व्युत्क्रमण कहते हैं। क्या आप समझ सकते हैं कि एम्बुलेंस शब्दों को इस प्रकार क्यों लिखा जाता है? जैसे देखिए इस प्रकार एम्बुलेंस पर लिखा होता है। अब क्वेश्चन आंसर देख लेते हैं हम। क्वेश्चन वन है बच्चों, समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब के कोई चार लक्षण बताइए। तो आप यही लिखेंगे, यहाँ से लिखेंगे आप।
समतल दर्पण द्वारा बनने वाले प्रतिबिंब के लक्षण हेडिंग डालकर आप लिखेंगे। पहला, प्रतिबिंब दर्पण के पीछे उतनी ही दूरी पर दिखाई देता है जितनी दूरी पर वस्तु दर्पण के सामने रखी होती है। सेकंड पॉइंट लिखेंगे आप, प्रतिबिंब सीधा और बिंब के आकार का बनता है। थर्ड पॉइंट लिखेंगे, प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता, अतः ये आभासी बनता है। और फोर्थ पॉइंट आप लिख देंगे, समतल दर्पण में वस्तु का दायां भाग प्रतिबिंब में बायां दिखाई देता है, जिसे पार्श्व व्युत्क्रमण कहते हैं। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर टू है, पिंकी दर्पण में अपना प्रतिबिंब देख रही है। दर्पण को उसके प्रतिबिंब के बीच की दूरी चार मीटर है। यदि वह एक मीटर दर्पण की ओर चलती है तो प्रतिबिंब और पिंकी के बीच की दूरी क्या होगी? तो इसका आंसर होगा बच्चों सिक्स मीटर। ठीक है, छः मीटर होगी। क्यों होगी? क्योंकि चार मीटर है और वो एक मीटर आगे चलती है तो प्रतिबिंब से उसकी दूरी तीन मीटर होगी और यहाँ पर ही दर्पण में होगी तो तीन और तीन छः, तो इसलिए हमारा आंसर होगा छः मीटर। अब ये देखिए क्वेश्चन नंबर थ्री है, अंग्रेजी वर्णमाला के वो अक्षर लिखिए जिनके प्रतिबिंब बिल्कुल उन्हीं की तरह बनते हैं। तो ये हमारा आंसर होगा A T O H I M U V W X. ये अक्षर हैं जो बिल्कुल उनके प्रतिबिंब ऐसे ही बनते हैं जैसे होते हैं। अच्छा, रिक्त स्थान की पूर्ति करिए। प्रतिबिंब जिसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है वह प्रतिबिंब कहलाता है कैसा? आभासी। इसमें आप भरेंगे आभासी। ठीक है, समतल दर्पण में वस्तु का दायां भाग या दायां आएगा, प्रतिबिंब का बायां दिखाई देता है। तो ये आप फिलअप में कर लेना, देखिए। ठीक है, आभासी आएगा, इसमें बायां आएगा, इसमें दायां आएगा, इसमें ये बायां आएगा। और ये वो अक्षर हैं जो बिल्कुल सेम वैसे ही दिखाई पड़ते हैं। आपकी वर्कशीट सॉल्व हो गई स्टूडेंट्स। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.